आप देख रहे हैं पी ट्वेंटी न्यूज़। भीम आर्मी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद के चारों हमलावर गिरफ्तार। गोली चलाने वाले दो प्रमुख आरोपी लविश और विक्की जेल में बंद थे। जेल से छूटने के बाद घटना को अंजाम दिया गया। अब खबर विस्तार से। आपको बता दें कि सहारनपुर भीम आर्मी प्रमुख एवं आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर पर हमला करने वाले चारों आरोपियों को मीडिया के सामने लाया गया। डीआईजी अजय कुमार साहनी ने आरोपियों की गिरफ्तारी का खुलासा करते हुए बताया कि इन लोगों ने जातिगत द्वेष भावना के चलते चंद्रशेखर पर हमला किया। डीआईजी अजय कुमार साहनी ने बताया कि ये चारों आरोपी विकास, लवीश व प्रशांत सहारनपुर देवबंद के रहने वाले हैं व विक्की हरियाणा का रहने वाला है। चारों अपराधी अम्बाला कोर्ट में आत्मसमर्पण करने के लिए जा रहे थे, लेकिन सहारनपुर पुलिस ने कोर्ट में आत्मसमर्पण करने से पहले चारों हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने घटना में प्रयुक्त गाड़ी व हथियारों को भी बरामद किया। सहारनपुर से महेश कुमार की रिपोर्ट। न्यूज़ के साथ बने रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें।
जी जो हमलावर पकड़े गए हैं कैसे पकड़े गए हैं और क्या क्या बरामद हुआ है और क्या आपराधिक किया
जैसा कि आप लोग जान रहे हैं 28 तारीख को चंद्रशेखर आज़ाद की गाड़ी पर हमला हुआ था, वो फार्चूनर गाड़ी में सवार थे। इसमें एसएसपी सहारनपुर द्वारा त्वरित तौर पर पाँच टीमें बनाई गई थी, एसपी सिटी, एसपी देहात, सीओ देवबंद, स्वाट और सर्विलांस की। ये टीमें लगातार काम कर रही थी और हर घंटे इनकी मॉनिटरिंग की जा रही थी। इसी क्रम में ये तथ्य निकलकर सामने आया कि ये चार लड़के हैं, एक बिक्की जो कि हरियाणा का रहने वाला है, एक बिक्की रनखंडी का रहने वाला है, एक प्रशांत है और एक लविश है। ये चारों लोग गाड़ी में सवार थे स्विफ्ट डिजायर में। गाड़ी बिक्की उर्फ विकास की थी जो कि हरियाणा का रहने वाला है। और इन्होंने पूछताछ में ये बताया कि पिछले कुछ महीनों से जो चंद्रशेखर आज़ाद द्वारा एनसीआर और दिल्ली में बयानबाजी की जा रही थी, उस बयानबाजी में काफ़ी ऐसी चीज़ें थी इसको लेके हम लोग में काफ़ी नाराज़गी थी, उल्टे सीधे जो बयान थे, इसलिए ये लोग आ रहे थे और टोल पर, रोहाना टोल पर इन्होंने देखा कि चंद्रशेखर का काफिला था। तत्काल इन्होंने अटैक करने का प्लान बनाया और पीछा करते हुए इन्होंने देवबंद में जाकर उनकी गाड़ी पर फायर किया। कुल तीन राउंड फायरिंग के द्वारा की गई है जो 315 बोर के तमंचे से की गई है। और इन अभियुक्तों में से कुछ का आपराधिक इतिहास पूर्व में 307 और लूट का रहा है, जो एक दो एक दो घटनाएं हैं जो प्रेस नोट में हमने मेंशन कर रखा है। ये लगातार काम करने के पश्चात इन चारों की गिरफ्तारी की गई, गाड़ी बरामद की गई, वेपन बरामद किए गए हैं। इस पूरे घटनाक्रम में डीजीपी महोदय द्वारा जो पुलिस टीम काम कर रही थी उसको पचास हज़ार रुपये का पुरस्कार प्रदान किया गया है। घटना का जल्दी से जल्दी इनके अनावरण करने के कारण इनकी गिरफ्तारी हरियाणा से की गई है। वहाँ यहाँ की टीम गई और वहाँ प्रॉपर थाने में एंट्री कराई गई है। एंट्री करा के इनकी गिरफ्तारी की गई, लाया गया इन्हें वहाँ से। और इसमें जो भी राजपत्रित अधिकारी लगे हुए हैं उन सभी को प्रशस्ति पत्र भी प्रदान किया जा रहा है।
जी, इनका आपराधिक इतिहास हमने मेंशन कर दिया है प्रेस नोट में, 307 के और कुछ अन्य मामले पूर्व में हैं, वो सारी चीज़ें हमने आप लोगों को मेंशन करके दी।
इन चारों का आपराधिक इतिहास है या दो का?
चार में से तीन का आपराधिक इतिहास अभी तक हमें प्राप्त हुआ है। हथियार इनके पास थे, जैसा कि हमने बताया पूर्व में भी इन्होंने 307 की और एक लूट की घटना में भी ये शामिल रहे देवबंद में, तो इनका आपराधिक इतिहास पहले से रहा है।